छत्रपति सिवाजी महाराज की पुन्य भूमी की धर्ती से बात करना चाहता हूँ तुल्जा भवानी की धर्ती से बात करना चाहता हूँ मेरे First Time Waters आपने देखा होगा कि हमारे हाँ कई परिवारों में देखने को मिलता है कि किसी भी बेटे या बेटी को कहीं काम मिल जाता है नोकरी मिल जाती है कमाई हो जाती है और फरस्ट टाइम जब उसको सेलरी मिलती है अगर दुकान करता है तो पहली बार जो कमाई होती है छोटा मोटा कोई भी कारोबार होता है पहली जब कमाई होती है हमारे देश में जाजातर बेटे-बेटी क्या करते है पहली कमाई खुद के लिए नहीं रखते है मन में सोचते हैं कि जाकर के मां के चर्णों में रखूँँगा या जाकर के अपनी कोई आराज्य देवी होगी उस मंदीर में जा करके चड़ा दूँगा या अपनी छोटी बहन होगी तो पहली कमाई उसको दे दूँगा ऐसा आज भी होता है कि नहीं होता है हम पहली कमाई दे देते गर नहीं देते हैं ये देश की परंपरा है मैं आप से कहना चाहता हूं मेरे देश के first time water को आप भी संकल्प कीजिए कि पहला vote आपका जो आपके जिवन की एतिहासिक गड़ी है आपके जिवन पर याद रहेगा कि पहला vote कब डाला कहां डाला कौन सा चुनावता किस को डाला ये जिवन पर याद रहने वाला है हर किसी को पहली घटना याद रहती है मैं जरा कहना चाहता हूँ मेरे first time voter को क्या आपका पहला vote पाकिस्टान के बाला कोट में air strike करने वाले वीर जमानों के नाम समर्पित हो सकता है क्या मैं मेरे first time voter से कहना चाहता हूँ कि आपका पहला वोट पुलगावा में जो वीर शहीद हुए उन वीर शहीदों के नाम आपका वोट समर्पित हो सकता है क्या मैं first time voter को कहना चाहता हूँ क्या गरीब को पक्का घर मिले इसके लिए आपका वोट समर्पित हो सकता है कि नहीं सोकता है मैं मेरे first time voter को कहना चाहता हूँ किसान के खेत में पानी पहुचे इसके लिए आपका पहला vote जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए मैं मेरे first time voter को कहना चाहता हूँ गरीब से गरीब को आरोग्य की सेवा मले आरोशिमान भालती हो जना सफल हो इसके लिए आपका vote जाना चाहिए कर नहीं जाना चाहिए मेरे नए voter मेरे first time voter आप ताइ किजिए कि आप इस बार vote सिर्फ और सिर्फ देश के लिए देंगे आप 18 साल के हो गए देश ने आपको कौद कुद दिया है आप 18 साल के हुए आपको समाज ने बहुत कुछ दिया है 18 साल की जिंदगी में आपके परिवार के साथ साथ किसी सिक्षक ने आपको पढ़ाया होगा बिमार हुए होंगे तो किसी ने आपकी बिमारी के उपचार किया होगा आपको आर्थिक मुसिबत होगी तो किसी ने आपको आर्थिक मदद की होगी इस उमर को बनने में आई जीवन को बनने में समाज ने आपको कुछ न कुछ दिया है और इसलिए पहला वोट किसी भी गलती के बिना सिरफ और सिरफ देश के लिए देंगे देश को मजबूत बनाने के लिए एक मजबूत सरकार बनाने के लिए दीजिए और मैं फर्स टाइम बोटर को कहता हूँ आप गर्व से कह सकेंगे आप अगर कमल पर बटन दमाएंगे या आप धनूस्तीर पर बटन दبाएंगे आपका वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाने वाला भाई और बैनो एक तरफ NDA महायुति की सरकार है जो पूरी तरफ से विकास के लिए समर्पिद है बारत को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रही है दूसरी तरफ Congress NCP की महामिलावट है जहां अपना और अपने परिवार का स्वार राष्टहित पर भारी पड़ रहा है इतनी गुडबाजी है कि समझी नहीं आ रहा है कौन किसके साथ है क्या गुडबाजी में फंसे लोग आपका बला कर पाएंगे आपका भला करवाएंगे जो अपने परिवार की सोते हैं वो आपका भला करवाएंगे ये confusion ये अविश्वार सिर्फ महारास्टर तक सिमित नहीं है Congress सिर्फ एक ही परिवार के विकास में लगी है और इसलिए राज के विकास की कोई परवा नहीं है और जब मैं परिवार बाद के आलोचना करता हूँ अगर इन दलों को सिखना है तो बाला साथ ठाकरे से सिखिए बाला साथ चाहते तो खुद भी मुख्यमंत्री बन सकते थे बाला साथ चाहते तो उद्दव ठाकरे जी को भी मुख्यमंत्री बना सकते थे लेकिन बाडा साथ ठाकरे ने वो रास्ता नहीं चुना देश में परिवारबादी पार्टिया अगर सीखना है तो बाडा साथ ठाकरे से सीखो अरे कॉंग्रेस में प्रस्था चारी सिष्था चार है आपने देखा होगा कल परसो कैसे कॉंग्रेस के करीवियों के कॉंग्रेस के दर्बारियों के गर से बक्सों में नोटे निकली ये नोटे देखा कि नहीं देखा टीवी पे देखा कि नहीं देखा नोट से वोड खरीदने का ये पाप इनकी राजनितिक संस्कृति रही है अब बताईए भाईया वो पिछले छे महने से बोल रहे है चोकिदार चोर है बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं लेकिन नोटे कहां से निकलती है नोटों के बंडल के बंडल कहां से निकल रहे है असली चोर कौन है असली चोर कौन है असली चोर कौन है चोकीदार का भाय किसको है चोकीदार का भाय किसको है चोकीदार से कौन काप रहा है इतने नोटों के बंडल के बंडल निकल रहे है तो चोकीदार को गाली नहीं देंगे तो क्या देंगे सोचिए मध्यप्रदेश में सरकार बनी अभी छे महिने नहीं हुए है लेकिन इनकी मास्टर ही देखिए तो आप सुन रहे थे योग